नमस्कार दोस्तों, मैं Acharya Nimmi Arora आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel पर। और आज का मैं आपको बताऊँ कि बहुत ही इम्पोर्टेंट विषय, क्योंकि ज्योतिष की विद्या में हमारे पास किसी भी चीज को जानने की अनेक विद्याएँ हैं और इसमें हम राशि द्वारा, ग्रहों द्वारा, नक्षत्रों द्वारा और नक्षत्र में भी नक्षत्र चक्र द्वारा, बहुत से चक्र होते हैं नक्षत्रों के। तो आज मैं आपके साथ Simhasan chakra, क्योंकि चुनावी माहौल है तो Simhasan chakra की बात करेंगे। मैं आपको Simhasan chakra के बारे में बताने जा रही हूं, जो कि इतना इम्पोर्टेंट है कि आपको एकदम से पता चल जाता है कि जो सरकार आएगी या कैसी होगी या आ, वो चलेगी नहीं चलेगी। तो आज Simhasan nadi chakra द्वारा सत्ता प्राप्ति आसानी से होगी या परेशानी आएगी, ये नक्षत्र चक्र विशेष आपके लिए मैं लेके आई हूं। वैसे तो इसे देखना जो लोग करते हैं वो मुहूर्त के लिए इस्तेमाल करते हैं, यानी जिस दिन कोई राज्य प्राप्त प्राप्त करे, राज्य का पद या मंत्री पद या प्रधानमंत्री आदि, जिस दिन की पद की शपथ लेते हैं उस दिन ये नक्षत्र अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। अब प्रत्येक कार्य में राशि के बजाय नक्षत्र और लगन ये सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं। तो हम इसको चुनाव के दिन के लिए ये देखेंगे, क्योंकि चुनाव होने के बाद ही पद प्राप्ति के लिए मुहूर्त निकाला जाता है। तो चुनाव का दिन जो हमारा 4 June 2024 निश्चित हुआ है उसके लिए तो सबसे पहले हम Simhasan chakra के बारे में जानते हैं। Simhasan chakra में आपके 5 चक्र होते हैं, जिसमें से पहला है आधार। इसमें या इस नक्षत्र में अधिक ग्रह हो तब राज्य सत्ता से शीघ्र जाने के आसार बनते हैं और सरकार विरोधी द्वारा परेशान रहती है। फिर आता है आसन चक्र। इस नक्षत्र चक्र में ग्रह हो तब सरकार अच्छी चलती है। समर्थक दलों या विशेष व्यक्तियों की सलाह भी शुभ लाभ देती है।
उसके बाद है पट। यह यदि सत्ता प्राप्त हो और सरकार स्थिरता से देर तक कार्यकाल संभालती है, यानी पट में अधिक ग्रह हो, तो ये सत्ता पक्ष को बहुत दीर्घ काल तक कार्य करने देती है और वो सरकार भी जो पद संभालती है वे पहले की सरकार से या जो पहले किए हुए कार्य से अधिक अच्छा कार्य करती है। फिर आता है सिंह। सिंह में, सिंह नाड़ी में सत्ता मिले तब राजा दृढ़ होता है, प्रशासक अच्छा होता है, युद्ध प्रिय होता है, देश के स्वाभिमान और गौरव में वृद्धि करता है, कुछ स्वेच्छाचारी भी होता है, वो सुनता तो सबकी है लेकिन करता वही है जो उसके मन भाए। फिर भी ऐसे राजा के लिए देश हित सर्वप्रथम होता है। अंत में है सिंहासन। यह राजा को तानाशाह प्रवृत्ति देता है, दंड नीति वाला और उग्र विचारों वाला। दंड नीति यानी बात बात पे किसी को जेल भेज देना या सजा के तौर पे किसी को परेशान करना, ये सिंहासन नक्षत्र में बैठे ग्रहों या उन ग्रहों का उन नक्षत्रों में होना जो सिंहासन के नक्षत्र पे आते हैं, ये उनके लिए उग्र विचारों वाला राजा या प्रधानमंत्री बनता है। अब इसके नियम तो मैंने बता दिए, इसे बनाते कैसे हैं वो देखिए। हम पांच लाइनें खींचते हैं क्योंकि ये पांच हमारे चक्र हैं, तो पांच लाइनें हम सीधी खींचते हैं, एक, दो, तीन, चार और पांच। अब इसके पांच लाइनों के साथ हम एक ट्रायंगल बनाते हैं और अश्विनी नक्षत्र से शुरू करके अश्विनी, भरणी, कृतिका, रोहिणी और ऊपर के सिंहासन पर मृगशिरा, फिर यहीं से नीचे आर्द्रा, पुनर्वसु, पुष्य, आश्लेषा, इस तरीके से हम तीन चक्र बनाते हैं जो नौ नौ नक्षत्र के चक्र हैं। आठ नक्षत्र, चार इधर, चार इधर और एक हमारा ऊपर, ये नौ नक्षत्र एक चक्र में आ जाते हैं।
और इन पट्टियों में हमने ये नाम लिख दिए, जो पहला है आधार, फिर आसन, पट, सिंह और सिंहासन, जिसके बारे में अभी मैंने पीछे आपको ये नाड़ी चक्र का बताया कि इन नाड़ी SIMHASAN chakra में यदि ग्रह हो तो वो क्या रिजल्ट देते हैं। तो ये हमारा इस प्रकार से पाँच लाइनों की पट्टी और उसमें एक ट्रायंगल बना के हमारा एक चक्र बनता है और इस एक चक्र की तरह से हम तीन चक्र बनाते हैं, जिसमें हम नौ नौ नक्षत्र अश्विनी से आरंभ करके पहले, सबसे पहले नीचे से आरंभ, आधार से आरंभ करते हैं, फिर आसन, फिर पट एंड फिर सिन, देन सिंहासन वाले पे जाते हैं। सिंहासन से फिर हम नीचे उतरते हुए आर्द्रा, पुनर्वसु, पुष्य, अश्लेषा, यानी एक में सिंह, पट, आसन, आधार पे फिर हम वापस आते हैं। और अश्लेषा के बाद अगला मघा जो आधार से आरंभ होता है, पूर्वा फाल्गुनी, उत्तरा फाल्गुनी, हस्त, फिर सिंहासन पे आए चित्रा, एंड चित्रा से सीढ़ी नीचे उतरेंगे स्वाति, विशाखा, अनुराधा, ज्येष्ठा। फिर से हम आधार पे खत्म करके आधार पर ही आएँगे मूला, पूर्वाषाढ़ा, उत्तराषाढ़ा, श्रवण और सिंहासन पे धनिष्ठा। फिर सिंहासन से नीचे उतरते हैं शतभिषा, सिंह नाड़ी, पूर्वा भाद्रपद, पट नाड़ी, उत्तरा भाद्रपद, आसन नाड़ी और रेवती आधार नाड़ी। ये आपको SIMHASAN chakra कैसे बनाना है वो मैंने आपको समझा दिया है कि हम पांच पांच लाइनों का बनाकर एक ट्रायंगल खींचेंगे, नीचे से शुरू करते हुए ऊपर तक और ऊपर से नीचे तक आएंगे, साइड में, बीच में हम आसन वगैरह लिखेंगे। अब मैं एक उदाहरण लेती हूं और उसी के साथ आपको समझाती हूं, पर उससे पहले SIMHASAN NADI CHAKRA आधार जो है उसकी बात करें, जो हमारा आधार जो सर्वप्रथम हमने लिया है उस चक्र में यदि अधिक ग्रह हो तो राज्य सत्ता से शीघ्र जाने के आसार बनते हैं और सरकार विरोधी द्वारा परेशान होती है। यानी आधार आसन, आधार चक्र में यदि अधिक ग्रह उस नक्षत्र में आ जाए जो आधार में बैठे हैं तो वह सरकार टिकने वाली सरकार नहीं होगी।
आसन नक्षत्र में इस चक्र में ग्रह हो तो सरकार अच्छी चलती है, समर्थक दलों और विशेष व्यक्तियों का शुभ लाभ देती है। ये मैं फिर से आपको बता रही हूँ। पट जो है, इसमें यदि सत्ता प्राप्त हो तो सरकार स्थिरता से देर तक कार्यकाल संभालती है, पहले की सरकार से अच्छा कार्य करती है। सिंह नाड़ी में सत्ता मिले तो राजा दृढ़, ये सिंह नाड़ी राजा दृढ़ प्रशासक होगा और देश का स्वाभिमान गौरव में वृद्धि करेगा, स्वेच्छाचारी भी होगा, जो सुनता सबकी है, करता अपने मन की है। और अब करते हैं ग्रहों की बात। जिस नाड़ी में नक्षत्र में, यानी जो हमने आस, आधार, आसन, पट, सिंह, सिंहासन नाड़ी चक्र बताए हैं, जिस नाड़ी चक्र में शनि होता है वह उपद्रव, सूखा, विद्रोह और जनहानि देता है। और आसन, पट, सिंह व सिंहासन नाड़ी में शनि हो तो ये बहुत ही अधिक पीड़ा देता है। जिस नाड़ी में गुरु हो, शुभ ग्रह भी हो और पाप प्रभाव ना हो तो वो नाड़ी शुभ है। विशेषकर आसन नाड़ी, आसन नाड़ी जो हमारी अंतिम नाड़ी है, सिंहासन से सिंह की, और उस नाड़ी में जो बीच की नाड़ी आती है आसन नाड़ी, इस नक्षत्र में जहाँ सरकारें अच्छी चलती हैं, विद्रोही भी आपका समर्थन करते हैं, विरोधी भी आपका समर्थन करते हैं, समर्थक दल भी आपको विशेष सलाह देते हैं। उस नाड़ी में यदि गुरु हो, शुभ ग्रह हो और विशेषकर आसन नाड़ी हो तो वो अत्यंत शुभ नाड़ी हो जाती है और वो सरकार बहुत अच्छा कार्य करती है। जिस नक्षत्र नाड़ी में राहु केतु शनि मंगल हो, तब वह राजा और राज्य दोनों के लिए हानि दे सकती है, यानी हानि हो सकती है। अब हम उदाहरण से देखते हैं। जब अटल बिहारी वाजपेयी जी ने शपथ ली थी 16 मई उन्नीस सौ छियानवे का दिन, ये उस दिन का चार्ट है और मैंने उस दिन के ग्रहों के नक्षत्र, जिस नक्षत्र में ग्रह बैठे हैं वहां पे हमने इस चक्र में उन ग्रहों को बिठा दिया। जैसे शुक्र मृगशिरा में था तो मृगशिरा सिंहासन नक्षत्र में है, शुक्र मृगशिरा में था।
मंगल और चंद्रमा युति में है और मंगल भरणी नक्षत्र और चंद्रमा अश्विनी नक्षत्र। तो मंगल और चंद्र भरणी और मंगल अश्विनी आधार और आसन तो है, लेकिन चंद्र भरणी नक्षत्र जो है वो यम का नक्षत्र है, ये भी याद रखिएगा। अब केतु रेवती में है, शनि उत्तरा भाद्रपद, तो शनि को हमने उत्तरा भाद्रपद में रखा और राहु हस्त में, केतु रेवती में, गुरु पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में। अब हम देखें हमारे सूर्य और बुध पट नाड़ी में है, क्या हमारे इस पट नाड़ी में हम देखें कोई ग्रह है? नहीं है। चंद्र और मंगल हम आसन नाड़ी में कहेंगे, जिसने आसन दिलाया उस आसन नाड़ी में ही देखें गुरु भी बैठे हैं, शनि भी बैठे। अब एक चीज समझिए, जहाँ पे कोई ग्रह इस तरफ है नाड़ी के नक्षत्र के, जैसे ये आसन नाड़ी है, चंद्र मंगल यहाँ पर है भरणी में, और इसी में आसन में ही गुरु और शनि है, लेकिन गुरु के सामने शनि अगर आ गया, जैसे यहाँ पुष्य में अगर शनि आ जाता या कोई और ग्रह आ जाता, तब उस ग्रह का वैध हो जाता है, यानी वो ग्रह एक दूसरे को काटते हैं, वो वैध करते हैं। तो यहाँ गुरु का शनि से वैध हो रहा है। SIMHASAN नाड़ी में शुक्र और वक्री गुरु शनि का वैध यानी बहस और पराजय, क्योंकि शनि पराजय देता है। अभी हमने पढ़ा यहाँ पे कि शनि आपको पीड़ा देता है और शनि ने गुरु का वैध कर दिया आसन नाड़ी में। तो यह सरकार हमने देखा केवल तेरह दिन चली। श्री वाजपेयी, अटल बिहारी वाजपेयी जी की यह सरकार केवल तेरह दिन चली। आसन तो मिल गया, आसन बड़ा अच्छा था, चंद्र मंगल गुरु शनि चार ग्रह आसन दे रहे हैं, शुक्र तो सिंहासन पे बैठे हैं, विराजमान हैं, लेकिन सिंह में राहु, केतु आधार में, ये नक्षत्र पाप ग्रह नक्षत्र और साथ में शनि की गुरु का वैध करना और चंद्र का यम के नक्षत्र में होना, ये एक परेशानी का कारण रहा और तेरह दिन की सरकार रही। अब हम SIMHAsan chakra मैं ये बना रही हूं चार जून 2024 का, ये शपथ का नहीं है, मैं इसे देख रही हूं जिस दिन हमारी वोटर की गिनती होगी, रिजल्ट होगा। उस दिन की अगर मैं kundli बनाई है मैंने ये, तो सुबह साढ़े पांच की kundli मैंने बनाई है, जिसमें हम देखें चार ग्रह लगन में हैं, शुक्र वृषभ राशि में, चार ग्रह लगन में हैं। तो रोहिणी नक्षत्र में आपका सिंह नक्षत्र में, यानी सिंह नाड़ी चक्र में सूर्य, लग्न और शुक्र आ गए, जो शुभता तो नहीं दे रहे। हम देखेंगे सिंह नाड़ी में केतु भी हैं। और अब हम देखें बुध और गुरु, यहाँ पे गुरु कृत्तिका में है, बुध भी कृत्तिका में है, तो ये कृत्तिका पट में आ गए। चंद्र और मंगल, अश्विनी और भरणी सेम जो हमारी 2016 में थी सिचुएशन, यहाँ पे भी चंद्र और मंगल की वही सिचुएशन है। चंद्र और मंगल युति में है और चंद्रमा यहाँ भी भरणी नक्षत्र में है। अब यहाँ पे शनि को देखें तो शनि पट में आ गया और पट में ही बुध और गुरु भी हैं, यानी ये वैध हो रहा है। ये तो शुभ संकेत नहीं दिख रहे रिजल्ट के। अगर हम इस SIMHASAN NADI CHAKRA से देखें तो SIMHASAN NADI CHAKRA पूर्ण रूप से किसी भी सरकार को, किसी भी सरकार के लिए शुभ नहीं है, चाहे किसी की भी सरकार बने, उसके लिए यह दिन बहुत ज्यादा शुभता नहीं दिखा रहा, ये लड़ाई झगड़े दिखा रहा है, क्योंकि केतु भी सिंह में है, शुक्र, सूर्य और लगन वह भी सिंह में है। जो सिंह नक्षत्र हमने पहले ही बोला कि कैसा है, सिंह नक्षत्र, सिंह नाड़ी हमने देखी है कि सत्ता मिल जाती है, राजा अच्छा होता है, गौरव में वृद्धि करता है, लेकिन वो करता वही है जो उसके मन में आता है। देश हित सर्वप्रिय है, अच्छा है, लेकिन इसमें केतु का होना, पाप ग्रहों का होना, ये अच्छा नहीं है। तो आज के लिए इतना ही। अब देखते हैं क्या रिजल्ट आता है और शपथ ग्रहण वाले दिन का जो होगा उसको भी हम देखेंगे कि कैसे बनेगी, इस नाड़ी चक्र में क्या रिजल्ट रहता है और क्या परिणाम आते हैं। आ, कोशिश करूंगी आपको नक्षत्रों पे और भी अधिक जानकारी दूं। तो आज के लिए इतना ही। आप अपना प्यार बनाए रखें। आपके जो सुझाव हैं वह मुझे एनकरेज करते हैं और मुझे कुछ अच्छा करने के लिए प्रेरित करते हैं। Thank you so much. आप अपना विशेष विचार अवश्य दें और आज के लिए इतना ही। Thank you so much.